नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सामाजिक विज्ञान का प्रथम पाली एग्जाम कैंसिल हो चुका था और वही परीक्षा आज 8 मार्च को हो गया, यानी कि आज आप सभी प्रश्न पत्र मिलाने के लिए तैयार हो जाइए। तो सामाजिक विज्ञान में आपको 80 प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें से कि 40 प्रश्न का सही सही जवाब देना था आपको। तो चलते हैं प्रश्न की ओर। आपके पास जो भी सेट है, मेरे पास सेट दोस्तों ए है, जिसका अगर ए है तो सेम टू सेम मिलेगा, अगर नहीं है बी एफ जे जो भी आपके पास सेट है, आप प्रश्न पढ़िए, आपको प्रश्न आपके प्रश्न पत्र मिलेंगे, सभी एक ही प्रश्न रहेंगे दोस्तों। तो चलते हैं प्रश्न, सिर्फ नंबर चेंज होगा। तो आइए आंसर मिलाने के लिए तैयार हो जाइए। पहला नंबर प्रश्न है, हिंद चीन में क्लोन किन्हें कहा जाता था? हिंद चीन में क्लोन किन्हें कहा जाता था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, फ्रांसीसी नागरिकों को। अगला प्रश्न है कि इटली के एकीकरण में निम्न में से किसका संबंध नहीं है? इटली के एकीकरण में निम्न में से किसका संबंध नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, बिस्मार्क। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न युद्ध और शांति पुस्तक किसने लिखी? युद्ध और शांति पुस्तक किसने लिखी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। विश्वव्यापी आर्थिक संकट, विश्वव्यापी आर्थिक संकट किस वर्ष आरंभ हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, 1920 ईस्वी में। प्रश्न है पाँच नंबर, छः नंबर प्रश्न है कि भारतीय समाचार पत्रों के मुक्तदाता के रूप में भारत के कौन गवर्नर जनरल विख्यात है? इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, चार्ल्स मेटकॉफ। अगला प्रश्न की ओर प्रश्न है, नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने कौन सा स्थान चुना? नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने कौन सा स्थान चुना था? तो डांडी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, बंगाल का विभाजन, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 1905 ईस्वी। अगला प्रश्न है, गोल घर का निर्माण कब हुआ? गोल घर का निर्माण कब हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। अगला प्रश्न है आपका, राउरकेला लोहा इस्पात उद्योग है, तो यह कहाँ है? उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है कार्ल मार्क्स की पुस्तक का नाम है। कार्ल मार्क्स की पुस्तक का नाम है Das Kapital. Option number B बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है भारत में महिलाओं के लिए 50% आरक्षण व्यवस्था निम्नलिखित में से किस संस्था में की गई है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, पंचायती राज व्यवस्था में 50% महिलाओं के लिए आरक्षण दिया गया है। अगला प्रश्न है कि ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ग्राम पंचायत का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 5 वर्ष के लिए होता है, जो कि आपके गाँव में मुखिया, सरपंच, वार्ड बनता है वह 5 वर्ष के लिए बनता है। अगला प्रश्न है, भारत में राजनीतिक दलों का चुनाव चिन्ह कौन आवंटित करता है? तो यह करेगा कौन? चुनाव आयोग। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 15 नवंबर 2000 को बिहार से यह अलग हुआ था। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का स्थान दिया गया है? तो 22 भाषाओं का स्थान दिया गया है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषा है। अगला प्रश्न है, भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका संघीय और संसदीय प्रणाली है। अगला प्रश्न ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही था। प्रश्न है, भारत में पहला नगर निगम कहाँ बना? भारत में पहला नगर निगम कहाँ बना? तो Madras, Chennai. Option number B बिल्कुल सही है, चेन्नई पहला नगर निगम बना था। प्रश्न है, भारत में मतदान होने की न्यूनतम आयु क्या है? भारत में मतदान न्यूनतम, न्यूनतम आयु कितना है, यानी कि वोट गिराने की कम से कम कितना उम्र है भारत में? तो 18 वर्ष है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है, लोकतंत्र का प्राण किसे कहा गया है? लोकतंत्र का प्राण किसे कहा गया है? तो संविधान को कहा गया। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन रबी फसल है? तो रबी फसल है, रबी फसल यानी कि ठंडी मौसम में कौन सा होता है लगभग में? तो गेहूँ ज्यादा होता है, तो गेहूँ है रबी फसल। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है, पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो हाजीपुर। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, हाजीपुर है। अगला प्रश्न है, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो आप सभी जानते हैं कि कोसी नदी को बिहार का शोक नदी कहा जाता है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है, निम्नलिखित खनिजों में कोडरमा किससे संबंधित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका अवड़क। क्या हो जाएगा इसका? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका अवड़क। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन कृषि पर आधारित नहीं है? तो कृषि पर आधारित कौन सा नहीं होगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, सीमेंट उद्योग। यह तो पत्थर वगैरह पहाड़ों पर होता है और ये चीनी उद्योग तो आपका कृषि में आ जाएगा, कागज उद्योग भी कृषि में आ जाएगा क्योंकि फसल से होता है, वस्त्र उद्योग भी कृषि में आ जाएगा। तो इस प्रश्न का उत्तर डी बिल्कुल सही था। अगला प्रश्न है, लोह अयस्क है, लोह अयस्क है, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अनवीकरणीय संसाधन। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपका, प्राकृतिक गैस पाई जाती है, प्राकृतिक गैस पाई जाती है तो खनिज तेल के साथ। प्राकृतिक गैस कहाँ किसके साथ पाया जाता है? खनिज तेलों के साथ पाया जाता है प्राकृतिक गैस, खनिज तेल के साथ। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन एशिया का सबसे बड़ा परमाणु शक्ति केंद्र है? एशिया का परमाणु शक्ति केंद्र है तो तारापुर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का संबंध है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, बोकारो लोहा इस्पात इस्पात उद्योग। प्रश्न है, फेल्टा विशेष फेल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न देखिए, बिहार में सर्वाधिक आबादी किस जिले में है? बिहार में सर्वाधिक आबादी किस जिले में है? तो पटना जिला में सबसे ज्यादा जनसंख्या है। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जनेवा है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। प्रश्न है, महासागर की तली पर होने वाला कंपन का परिणाम है। महासागर की तली पर होने वाला कंपन का परिणाम है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, सुनामी। सुनामी। आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? आर्थिक विकास का तीसरा क्षेत्र क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, सेवा क्षेत्र का, सेवा क्षेत्र का। प्रश्न है, सु सुदूर संवेदी उपग्रह रिमोट से, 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 सेंसिंग उपग्रह उपयोग होता है तो किसमें होता है? तो यह होता है आपका मौसम विज्ञान के लिए, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है, मानव मानव जनित आपदा है, मानव जनित आपदा क्या है? यानी कि मानव के द्वारा आपदा क्या हो सकता है? आतंकवादी हो सकता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ था? भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ था? 15 मार्च 1950 को, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 15 मार्च 1950 को भारत में योजना आयोग का गठन हुआ था, लेकिन अब वो तो खत्म हो चुका है। अगला प्रश्न है, भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो मुंबई को कहा जाता है। भारत की वित्तीय राजधानी किस शहर को कहा जाता है? तो मुंबई को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। प्रश्न है आपका, आर्थिक विकास संबंधित है, आर्थिक विकास संबंधित है, तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, दोनों हो जाएगा ए और बी। अगला प्रश्न है देखिए, भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ? भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ? तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। कब लागू हुआ है? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है निम्नलिखित में से क्या नई आर्थिक नीति का अंग नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, निजीकरण। ऑप्शन नंबर ए निजीकरण। अगला प्रश्न है, भारत में करेंसी नोट कौन सी जारी करता है? भारत में करेंसी यानी कि कागज वाला नोट कौन जारी करता है? तो कागजी नोट जारी कौन करता है? भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय भारतीय आगे में लगा हुआ है रहता है दोस्तों, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, किसने कहा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है? तो इस प्रश्न का उत्तर जो हो जाएगा आपका option number D. Option number क्या हो जाएगा इसका? डी। ओहो, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न है भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है? भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है। अगला प्रश्न देखिए, विकासशील देशों में कार्यशील, विकासशील देशों में कार्यशील जनसंख्या अधिकांश संलग्न है। तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इनमें से सभी। प्रश्न है, निम्न में से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? निम्न में से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका इनमें सभी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इनमें सभी हो जाएगा। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग है? छोटे पैमाने का उद्योग है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, खिलौना उद्योग। खिलौना उद्योग छोटे पैमाने का उद्योग है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम तेल शोध कारखाना स्थित है। भारत का प्रथम तेल शोध कारखाना स्थित है तो यह है डिगबोई में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, डिगबोई में। अगला प्रश्न है, एक समाजवादी आर्थिक व्यवस्था में सर्वाधिक बल किस पर दिया जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, लोक कल्याण के लिए। अगला प्रश्न है, भारतीय योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? भारतीय योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रश्न है, नरेगा कार्यक्रम के नाम के साथ किस व्यक्ति का नाम जोड़ा गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, महात्मा गांधी। प्रश्न है, भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? भारत में भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका बावन। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा गोवा। गोवा जो है कि भारत का सबसे छोटा राज्य है और सबसे अधिक आय है गोवा राज्य का। अगला प्रश्न है, भारतीय मुद्रा बाजार में किस प्रकार के ऋण का लेन देन होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, ए और बी दोनों हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा नागरिक सेवाएँ, नागरिक सेवाएँ। प्रश्न है, खाद्य एवं पदार्थ की शुद्धता की जांच के लिए किस मान्यता प्राप्त चिन्ह का होना आवश्यक है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, एगोमार्क। खाद्य पदार्थ की शुद्धता की जांच के लिए किस मान्यता प्राप्त चिन्ह का होना आवश्यक है? एगोमार्क। अगला प्रश्न है, बिहार की किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई है? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, सोना नदी का। अगला प्रश्न है, आपदा प्रबंध का मुख्य घटक है। आपदा प्रबंध का मुख्य घटक है तो इसमें हो जाएगा सभी, इनमें हो जाएगा सभी, इनमें सभी। आपदा प्रबंध का मुख्य घटक है इनमें सभी। अगला प्रश्न हो जाएगा आपका, इस प्रश्न का उत्तर जो होगा, मकान में आग लगने की स्थिति में क्या करना चाहिए? तो अग्निशामक यंत्र को बुलाना। अगला प्रश्न है आपका, इंफ्रारेड कैमरा का प्रयोग में से किस आपदा में किया जाता है? तो भूकंप में किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, किसने कहा मुद्रा ईयर की दी हुई, मुद्रा ईश्वर, मुद्रा ईश्वर की दी हुई महानता देन है सबसे बड़ा तोहफा? तो यह किसने कहा था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका मार्टिन लूथर ने कहा था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, बिहार का सबसे बड़ा नगर है। तो बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? पटना। बिहार का सबसे बड़ा नगर पटना, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो बोध गया में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, एशिया का पहला निर्यात संवर्धन क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया? एशिया का पहला निर्यात संबंध क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। प्रश्न है, भारतीय डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? भारतीय डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि अठारह सौ चौवन ईस्वी बी बिल्कुल सही है। भारतीय डाक विभाग की स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ चौवन में। डेक्कन ओडिसी रेलगाड़ी किस राज्य में चलती है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, महाराष्ट्र में चलती है। भारत का सबसे बड़ा रेल, रेलवे क्षेत्र कौन सा है? तो उत्तर रेलवे है। भारत का सबसे बड़ा रेलवे क्षेत्र कौन सा है? तो उत्तर रेलवे है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन उपभोक्ता उद्योग है? निम्न में से कौन उपभोक्ता उद्योग है? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, चितरंजन लोकोमोटिव। प्रश्न है, बोकारो इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से खोला गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा रूस, रूस के सहयोग से खोला गया है। प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक राज्य कौन सा है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, उड़ीसा, उड़ीसा। प्राकृ-, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में कौन सा कनेक्शन हुआ था? प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में कौन सा कनेक्ट कन्वेक्शन हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, अफ्रीका कनेक्ट कन्वेक्शन से। अगला प्रश्न है, इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका option number, option number C बिल्कुल सही है, ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपके पास स्क्रीन पर, जर्मनी एवं एकीकरण का प्रमुख वस्तुकार कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपके, आपका, अ, अ, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मेज ये, लेनी, लेनी, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लेनी होगा। इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? लेनी। ओह।